बिस्मिल्यारा भाइद रहें, असलामेक। मेलारा मुझे सब खरीयत से होंगे। तो आपनों की पता है कि मैं चेप्टर नवर्ड 6 कर रहे थे, फिल्यूट दैनमेक्स का ठीक है। यह कम्रें कि इसे नोग के तो रहे ही जिए फिल्यूट के दिखा थे, फिल्यूट के साहते हैं, और अपनों को मैं पता है, रही तर्मिनल व्लास्टी यह जी क्या चीज रहे है। सबसे पर्देफिनिशन अ टर्मिनल व्लास्टी के यह है क्या चीजिज। The maximum constant velocity of an object falling vertically downwards when the weight of the object is equal to direct force is called terminal velocity अब इसको समझने के जरूरत है कि बैटा जब भी कोई droplet ये पानी का कत्रा हो गारा जब आस्मान से नीचे जमीन की दरब को गहर रहा होता है तो होता कि उसकी कुछ नो कुछ बैटा velocity होगी तो इसकी acceleration क्या होगी जो ए अर्थ की acceleration है gravitational acceleration small g अब आप लोगों का कता कि जब आप बाई को गया रहा चलाते हो कोई गाड़ी चलाते हो ये कोई भी चीज चलाते हो तो बैटा आपका जो फोर्स है एक opposite side से आपको एक force लगरी होती है हवाल अगरी होती है तो drag force जो है d इसकी opposite direction में होगी बट क्या होगी कि वह equal to weight होगी और यह अपने पीछे पड़ागे कि किस पर डेपेंड करेंड कि speed पर जितनी जारा तेज गाड़ी चलाओगे या speed के साथ उम जाओगे उतनी ही जारा तेज में होगे तो कहता है कि वह time जब क्या हो कि आपकी drag force जो कि opposite direction में लागे अबव और जो बचे आपका weight है वो भी force है वो ecology तब कहता है कि जो velocity होगी वो maximum होजेगी ठीक है maximum का मतलब यह नहीं है कि बहुत ज्यादा बज़ेगी maximum का मतलब है कि जितनी भी होगी उससे ज्यादा आप उसकी velocity बढ़ना रुक जाएगा ठीक है उसकी आगे उसकी velocity increase नहीं का रही है तो this is terminal velocity की definition है अब हम उसके relations देखेंगे find करेंगे कि इन चीज़ों पर depend करती है कैसे काम करती है कि क्या चीज़ है ठीक है उसमें के रहे है कि consider करो एक drop light मतलब पानी का छोटा सा क्राजर रहा है वो जमीन की तरफ गर रहा है तो बैट हापको और यह drag force increase करती है कि जू जू बैटा उसकी velocity increase करेगी तो velocity जू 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 उसकी दरफ अत्तरफ इंक्रीज करेगी यह drag force भी increase करना चुछीग है ठीक है just like this कि आपका weight जो है उसका नीचे को होगा और drop light है उसका कुछ ना कुछ radius होगा पानी का जो कत्रह अपको लग रहा है तो वो टीक है उसका कुछ ना कुछ क्या होगा radius होगा बेशक बहुत चोटा ही क्यों ना होगा और उसका उसकी शेप को सफेर की तरह होगी सफेरिकल लब हम एस्टिमेड एजूम कर लेते हैं हम फर्ज कर लेते हैं कि उसकी तक्रीब पर्रफ़क्ट की लिकिन ऐसा होता नह तो जब और नीचे की तरफ आरा जमीन की तरफ उसके पर लेकि जा रहे है नीचे को तो हम क्या पैंड करेंगा कि नेट फॉर्स उसे क्या लग रही है तो नेट फोर्स क्या होगा कि weight बेट नीचे को है तो उसमें से minus कर देंगे drag force को ञेक है तो जो net force उस drop rate पर लगरी होग यह होसब ठीक है एवेट-बै्ट उच्पोर्स होजेगी विखियोर्हीन इस थरगा, तो प्रॉल्वी जो कि ईड्रेइग प्रॉल्च करती एड्यों कहीं सेथ धीकर्फ प्थ neutrब्र खी सिरह सा हूँ एकर्फथ है जूँजू वह विलासिटी इंक्रीज करेगी ड्राइग फोर्ज वह भी इंक्रीज होती जागी और एक वक्त आएगा कि बच्छे क्या होगा कि वह वेट के बिल्कुल मैगनिचूड में डिरेक्शन की अपोजिट है पट क्या होगी मैगनिचूड के बराबर होजेगी तब क क्या होगा कि यह हम उसकी विलासिटी मैक्सिमम होगी है उसकी विलास्टी और बढ़ना रुक जैगी और उसके ऊपर जो नेट पॉर्स लगरी है वो क्या हो जैगी bizarre जब बेटा weight और drag force बराबर हो गई है तो उसके अपर net force कितनी हो गई है जिस force के साथ नीचे को आ रहा है उसी force के साथ उपर को भी लागरी है तो तब भी कहता है जो उसकी velocity होगी, that will be terminal velocity तो कहता है कि हम consider कर लेते हैं कि net force 0 है तो net force हमने कह दिया कि जो ट्रापलेट पे लग रही है वो 0 है तो हमारे जो equation है net force की अब यो पूपर ने देखिए हैं कि net force is equal to weight minus drag force तो बहुत है उसमें हम पता है कि जो drag force है वो किसके बराबर है वो बचे बराबर है 6 pi eta r vt यह हम अभी पीछे पढ़ के आए और यह टी इसलिए लिख दिया कि हम आप ट्रमिनल विलास्टी पॉइंट कर रहे है जैसे हम यह condition f nut net force है इसको हम zero put करेंगे तो हम यह velocity जो है वो ट्रमिनल विलास्टी होजेगी वह ही कहता है कि यह आपका पीछे फिलास्टी है आपको पता कि drag force किसकी equal है और weight की आपको पता है कि force is equal to weight और mg के बाबर होता है value substitute करेंगे अब हमें पता है कि net force है वो zero होगी है वो ट्रमिनल वास्टी होगी ही तब जब जब आपका net force के वाज़े जीरो होजे उसकी value 0 substitute की तो कहता है कि जो weight है और ड्रैक फोर्स है और weight है यह क्या होजेंगे यह इक्वल होजेंगे यह बटन opposite direction तो बटन यहां से हमने ट्रमिनल वास्टी की value निकाल ले नहीं हो mg over 6 by eta अब यह कहता है कि हमें यह पता है कि यह हमारे पस्टोर मिल वास्टी है अब यहां पर मास्टी को मुल्टिक्ला कर देंगा अब आपने पुड़ा हो गया देंश्टी इस इकोस्टो मास अब वालियम को क्या करो देंश्टी से मुल्टिक्ला करते हो आपके पास मास आजएगा वहीं फांड करते हैं अब मैं बताएं बच्चे के shape के droplet की मैंने पहले बताएं कि जूम कहीं चाहिए यह परफेक्ट्ली सफेर है एक आपका सफेरिकल शेप एस प्रॉपलेट की तो बच्चे उसका वालियम आप सफेर क्या होगा अब यह हम टर्मिनल व्लास्टी की जो एक्वेशन थी हमने पिछे लेखा था उसमें क्या कर देंगे सब्सिटूट कर देंगे मास के जगा करते है इसको solve खुरो बटे तो आपके पास answer आजएगा ठीक है हमारे पास एक्वेशन आजएगी हो जाएगी टू अवर नाइन ठीक है डेंस्टी रो डेंस्टी आजएगी आर स्केर जी तो यह बेसिकली आपकी एक्वेशन है इसकी टर्मिनल व्लास्टी की अब हम यह देखेंगे यह डिपेंड किस पर कर रहा है अगर वह और करो बटे करते है इसमें डेंस्टी भी इंस्टी बींस्टी आきた विक णे के अए ट्रॉपलेशन हिए जो जी यह बिता यह बी कॉंस्टन अब पानी की जो विस्कॉस्टी आइड यह बोते इ मेर् फैसfront हुर्फ तो आपको पता चलए कि आपका जो तर्मिनल व्लास्टी है कि किस் पर और किसी चीज पर depend नहीं करती। अगर जतना बड़ा होता जाएगा आपका ड्रापलेट को इतनी ज्यादा velocity होगी। जतना ड्रापलेट कम होगा इतनी उसकी terminal velocity की बात करनें। और यह बात याद रखेगा कि terminal velocity है, यह maximum velocity है। और maximum का मतलब यह जियन में पूर नहीं लेना कि लाखों में क्रोड़ों में होगी maximum का मतलब एक चीज है उसकी बेटा विलास्टी पांच मेटर पार सेकंड से बाड़ी नहीं लिए उसके लिए तो भी टर्मिनम है वो भी अखीर लार्जस्ट है उससे जब उसकी बाड़ी नहीं लिए उस सेम चीज होता है और इसी वजह से आम तो पर होता है कि जो आपके फॉग है जो दूंदा आजकल है कभी आप बार आयो तो आपको कथरे जो अपने बालों पर महसूस होते हैं तो हासल में जो आपकी दूंद है वो पानी के ही कदरे हैं लेकिन उस जमीन की तरफ क्यों नहीं गिर रहे होते वज़ा कि उनकी स्पीड इनका साइज इतना चोड़ता है कि उनका वेट और उनकी टर्मिनल लास्ट की बराबर हो जाती है इसलिए वो हवा में ही लहर आते र कि पहरे हैं उनकी लु करूल zoalsज़ता है कुछ है है अ कि लूर्मिनल वा इनकी recht ऍाते हैं यह आता हैं रहे ह umbrella है वेते वेघ्स हारीज करूल-प्यश्द लून है जाते हैं उनकीे